भी चूछान panels यहाँ कॉलावाधि प्रॉण करीने सुटामार करने हो ऐसे जिस तरीके से हसे चाल खराक्ते 14 यहीं मौह स्टीकरके प्रोड़ेक्ट करे यह लग होथ सब्सक्रा है बट हम उस चीज का इस्तमाल करने का तरीका बदल सकते हैं कि वो किस तरीके से उसे यूज करें कि वो हमारी स्कीन पर सूट हो और उसके जो जितने भी अच्छे एफेक्ट्स हैं वो हमें मिले आज हम बात करने वाले हैं बालों के बारे में सो बालों का चड़ने के रोकने के हम पकुछा है में लिए उरी और घृहरो बर। के योगता फोलग के ट्रय कि था रंपि लिए बट्रक उसका आप though तो हमले डिनर की पृड़ कर सकते अपको ढ Iran in theём कर तो आब को मैं लेकर आहे हैं जिन्जर ओल के बिद्र खिद्रणenteen में बताया ँखा कि जैसे कि जींजर का बमख confies करते हैं उसमें आप का यूस कर सकते हैं बत जो मेधन में आपको जींजरय का बताने वाली हुझ वह हमारे आइ़र dalamben बताया घया है कि किस तरीके से जींजर को हमें यूज करना चाहिए अपने बालों के लिए किस तरीके से उसको प्रोसेस करना चाहिए कि वो हमारे बालों के लिए effective हो तो देरी ना करते हुए चलिए मैं आपको पताती हूँ कि आपको किस तरीके से बनाना है जिंजर आपने बालों के ग्रोथ के लिए सिंजर ऑयल बनाने के लिया आपको जिंजर क से ध Quinn करकेchutz क्लीन करके क मित्रिस निकालने के उसे दूप में ड्राय करने के बाद मैं वह कुछ इस तरीके से दिखेगे, और ने कAdam कोट लें आपको जितना ज़र्व तो आप उतना ही कूटें, एक बार के लिए ये काफी है, एक बार आपके बालों में आइलिंग करने के लिए इतना जिंजर काफी है, उसके बाद में आपको लेना है कोकोनेट आइल, आपको जितना अपने बालों के लिए यूज हो उतना आपको कोको कोटी हुई जिंजर को आपको डाल देना है coconut oil में और अच्छे से mix कर लेना है और उसे अब आपको लिजा कि रखना है धूफ में 3-4 घंटों के लिए जी हां आपको से धूफ में रखना है 3-4 घंटों के लिए और आप देख सकते हैं कि इसका color चेंज हो जाएगा कुछ ही देर में इस तरीके से देखें हमारी जिंजर ने पुरा रस छोड़ दिया जो सन लाइट की वज़ए से जो धीमी-धीमी हीट की वज़ए से इस पर जो इफेक्ट पड़ा है यह बालों के लिए काफी अच्छा होगा ऑल हमारे बालों के लिए बजाए कि इसके कि आप जो डबल प्रोसेश से ऑईल को गरम करके जो आप जिंजर ऑईल बनाते हैं या डायरेक्ट रस निकाल करके आप ऑईल में मिक्स करके उसे बनाते हैं उससे ज़्यादा एफेक्टिव ये होगा क्योंकि जो धीरे धीरे सनलाइट की वज़े से इसमें जो इफेक्ट्स आए हैं जो ओईल में गुण आए हैं वो बालों के लिए बहुत अच्छे होंगे तो ये बालों के लिए रैडी है और आप इसे लगा सकते हैं अपने बालों में चाहें तो इसे जादा कॉंटिटी में भी बना सकते हैं और इसे स्टोर कर सकते हैं बस इसे simple DIY है आप आराम से अपने घर पर इसे कर सकते हैं और अपने बालो की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं जाने से पहले प्लीज मेरे चानल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो आप definitely subscribe जरूर करेंगे Thank you for watching my channel